हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Masala Capsicum बना रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। वन टेबल स्पून मैंने mustard oil लिया है। उसको अच्छे से गर्म होने के बाद मैंने 200 से 250 ग्राम तक Capsicum लिया है। उसको लंबे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। आप जैसे भी चाहें उस तरह से उसको कट कर लें। और बहुत ज़्यादा इसको पकाएंगे नहीं हम लोग, थोड़ा सा मैं इसको क्रंची रखती हूँ, इसलिए मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। तो आप ज़्यादा लें कम लें कोई बात नहीं, लेकिन ज़्यादा फ्राई नहीं करें, ज़्यादा पकाएं नहीं इसको इस तरह से। और मैंने एक प्याज लिया है, उसको भी लंबे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। तो ज़्यादा भूनेंगे नहीं, बस मैंने इसको दोनों को साथ में हल्का भून के और मैं इसको निकाल लूँगी। फ्रेंड्स, हम लोग Capsicum किसी भी सब्ज़ी में साथ में ज़्यादातर बनाते हैं, इसको मैं अलग बना रही हूँ। एक अच्छी रेसिपी है ये, ट्राई कीजिए। दो टेबल स्पून मैंने mustard oil लिया है फ्रेंड्स, उसी कढ़ाई में हम लोग बनाएंगे। अच्छे से तेल गरम होने के बाद आ, मैं इसमें तड़का डालूंगी। हाफ टी स्पून मैंने जीरा लिया है, एक पिंच आ, मैंने धनिया लिया है, coriander seeds, ज़्यादा नहीं डालूंगी। और थोड़ी सी मैं कसूरी मेथी भी डाल रही हूँ फ्रेंड्स, बिल्कुल थोड़ी सी, बाद में भी मैं डालूँगी, इसलिए मैं तड़के में थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल रही हूँ। अच्छी खुशबू आ जाती है, टेस्ट भी अच्छा होता है। फ्रेंड्स, तेल आप कम कर सकते हैं, मेरे से थोड़ा सा ज़्यादा डल गया है। एक बड़ा टमाटर मैंने लिया है, छोटे छोटे हों तो दो टमाटर भी आप डाल सकते हैं। और एक हरी मिर्च मैंने छोटे टुकड़ों में डाला है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। red chilli powder भी आप डाल सकते हैं। टमाटर को अच्छे से पका लेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ग्रेवी अच्छी बनती है। वन टीस्पून मैंने ginger garlic paste लिया है फ्रेंड्स, थोड़ा दरदरा ही रखा है मैंने, आप paste ले सकते हैं। इसको अच्छे से मैं पकाऊंगी, कच्चापन निकल जाए जिससे। मसाले में बहुत ज़्यादा नहीं डालूंगी फ्रेंड्स, थोड़े थोड़े ही डालूंगी। अच्छी रेसिपी है, अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है। चावल रोटी के साथ आप जैसे भी खाना चाहें खा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये Capsicum की सब्ज़ी आप किसी भी टाइम बना सकते हैं, लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट, कभी भी। फ्रेंड्स, मैंने हाफ टी स्पून हल्दी ली है, हाफ टी स्पून मैंने red chilli powder लिया है। आप ज़्यादा लेते हो तो ज़्यादा ले सकते हैं, तीखी पसंद करते हो तो। एक टेबल स्पून मैंने sabzi masala लिया है फ्रेंड्स, जैसा मैं बताती आ रही हूँ कि मैं घर में खुद बनाती हूँ। और हाफ टी स्पून मैंने garam masala पाउडर लिया था।
तो मसाले हमारे भुन गए हैं थोड़े से। अब मैं फ्रेंड्स इसमें डेढ़ टीस्पून डाल रही हूँ poppy seeds paste, जिसको हम लोग खसखस भी कहते हैं, बहुत सारे लोग उसको पोस्तो दाना भी कहते हैं। तो हमारे किसी भी ग्रोसरी शॉप पे इजीली अवेलेबल होता है। वैसे अगर आपके पास ना हो तो आप सेसमे सीड्स भी ट्राई कर सकते हैं, वैसे मैंने कभी बनाया नहीं है उससे। एक और salt डालेंगे फ्रेंड्स अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अच्छी सब्ज़ी बनती है, आप ट्राई करें। थोड़ा सा फ्रेंड्स मैं इसमें पानी डाल रही हूँ, ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी, ज़्यादा ग्रेवी वाली मैं सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ। हाफ टी स्पून मैंने अमचूर पाउडर भी डाला है फ्रेंड्स इसमें, आप चाहें तो उसको स्किप कर सकते हैं। मुझे अच्छी लगती है, मैं डालती हूँ थोड़ा सा। अब मैंने जो फ्राई किया था Capsicum और Onion, उसको मैं डाल रही हूँ। डाल के हम लोग बहुत देर तक इसको नहीं पकाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि वो फिर से वो सॉफ्ट हो जाता है Capsicum, तो वो मज़ा नहीं देता सब्जी का। तो मुश्किल से मैं पाँच मिनट ही पकाऊंगी। और ये मैं कसूरी मेथी क्रश करके डाल रही हूँ। हमेशा कसूरी मेथी थोड़ा क्रश करके डालना चाहिए, अच्छी बनती है सब्जी, टेस्ट उसका अच्छा होता है, पूरी सब्जी में उसका फ्लेवर अच्छे से मिल जाता है। फ्रेंड्स देखिए हमारी सब्जी अब रेडी हो गई है, बहुत टाइम नहीं लगता सब्जी में। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं हम लोग। इसको मैं पनीर से गार्निश करूँगी फ्रेंड्स। Capsicum के साथ पनीर बहुत अच्छा लगता है, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। फ्रेंड्स Capsicum की सब्ज़ी ज़्यादातर लोग पनीर के साथ, नूडल्स में, मिक्स वेज में ज़्यादातर ऐसे उसको यूज़ करते हैं। आप इस तरह भी ट्राई कीजिए, अच्छी लगती है सब्ज़ी। एक मेन वेजिटेबल रेसिपी है ये। Thank you friends. अच्छी लगे तो आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा।